Kingdom Plantae को हम पढ़े थे और Kingdom Plantae में जहाँ हम बात करते हैं ब्रायोफाइट्स की या ट्रैकियोफाइट्स की या फिर उनके डिफरेंट सब डिविजन्स की, तो उन सब के अंदर एक चीज़ कॉमन है और वो है डिफरेंट जनरेशन्स या हम कह सकते हैं फेजेस। ये वो फेजेस हैं जो कि ड्यूरिंग लाइफ साइकिल एक प्लांट बॉडी में आते हैं, यानी कि एक है gametophyte और एक है sporophyte. Gametophyte को हम हैप्लॉइड gametophyte भी कहते हैं, हैप्लॉइड gametophyte, और हमारे पास है डिप्लॉइड sporophyte. हैप्लॉइड और डिप्लॉइड का डिफरेंस तो आपको पता होगा। हैप्लॉइड मीन्स के इसके अंदर N number of chromosomes present हैं, जबकि डिप्लॉइड का मतलब है इसके अंदर two N number of chromosomes जो हैं वो प्रेजेंट हैं। अब Alternation of Generation क्या है? Alternation of Generation हम कहते हैं it is such a phenomena in which gametophyte and sporophyte continuously alternate with each other या फिर regularly alternate with each other. और ये किस तरह से alternate करते हैं? ये इस तरह से कि हमारे पास स्पोरोफिटिक जनरेशन है या डिप्लॉइड sporophyte है, इसके ऊपर स्पोर्स बनते हैं और स्पोर्स से स्पोर्स के जर्मिनेट करने से gametophyte प्रोड्यूस होता है। ठीक है, अब gametophyte के ऊपर गैमीट्स बनते हैं, गैमीट्स जब फर्टिलाइज करते हैं तो जाइगोट, एम्ब्रियो और एम्ब्रियो से फिर sporophyte बन जाता है। तो ये एक तरह से एक साइकिल है जो कि रन करता जाता है। अगर हम ब्रायोफाइट्स की बात करें तो ब्रायोफाइट्स के अंदर हम देखते हैं कि जो gametophyte generation है ये डोमिनेंट जनरेशन है और प्लांट बॉडी जो है वो मोस्टली gametophyte पे मुश्तमिल होती है और इसके साथ जो sporophyte है वो डिपेंड कर रहा होता है gametophyte पे for its nourishment and protection. लेकिन जब हम हायर वेस्कुलर प्लांट की बात करते हैं, जैसे कि हमारे पास है जिम्नोस्पर्म्स या एंजियोस्पर्म्स, तो उसमें ये केस रिवर्स हो जाता है। रिवर्स इस तरह से कि उसमें sporophyte जो है वो डोमिनेंट होता है और प्लांट बॉडी मोस्टली sporophyte पे मुश्तमिल होती है, जबकि gametophyte जो है वो उस केस में sporophyte के ऊपर डिपेंड कर रहा होता है। तो ये हमने देख ली दोनों जनरेशन्स। इसके अंदर हम जानते हैं कि gametophyte generation के अंदर गैमीट्स प्रोड्यूस होते हैं और ये दो तरह के गैमीट्स होते हैं, एक है मेल गैमीट्स और एक है फीमेल गैमीट्स। मेल गैमीट्स कहलाते हैं स्पर्मेटोजॉइड्स, जबकि फीमेल गैमीट कहलाते हैं एग।
स्पर्मेटोजॉइड्स या फिर हम इनको एंथ्रेजॉइड्स भी कहते हैं और एंथेरोजॉइड्स, जबकि फीमेल गैमेट कहलाते हैं एग। अब इस केस में होता यह है कि हमारे पास हैप्लॉइड स्पर्मेटोजॉइड है और ये फ्यूज़ करते हैं विद हैप्लॉइड एग, और इसके रिजल्ट में बनता क्या है, इसके रिजल्ट में एक डिप्लॉइड ओस्पोर बनता है। यहाँ इस तरह से हम इसको फर्टिलाइजेशन को शो कर देते हैं और फर्टिलाइजेशन के रिजल्ट में क्या बना, यहाँ पे हमारे पास बन गया ओस्पोर, या इसको हम जाइगोट भी कह सकते हैं। ये ओस्पोर ग्रो करता है और इससे हमारे पास बनता है स्पोरोफाइट। अब अगर हम स्पोरोफाइट को देखें तो स्पोरोफाइट को हम जानते हैं कि वो जनरेशन है जिसके अंदर स्पोर्स बनेंगे। इसके अलावा अगर हम प्लांट के स्ट्रक्चर की बात करें तो स्पोरोफाइट वो पार्ट है जहाँ पे फुट, सीटा और कैप्सूल प्रेजेंट हो। फुट, सीटा, कैप्सूल, ये तीन चीज़ें जो हैं वो स्पोरोफाइट में होती हैं। और इन तीन चीज़ों में से, यानी कि फुट, सीटा और कैप्सूल में से कैप्सूल वो एरिया है जहाँ पे मियोसिस के प्रोसेस से स्पोर्स बनते हैं। तो इसको हम यहाँ मेंशन भी कर देते हैं कि ये कैप्सूल है और कैप्सूल के अंदर क्या हो रहा है, मियोसिस हो रहा है और मियोसिस की मदद से बन क्या रहा है, स्पोर्स बन रहे हैं। और इन स्पोर्स के साथ क्या होगा, ये स्पोर्स कहीं पे भी जाके लैंड करेंगे, जर्मिनेट करेंगे और एक न्यू प्लांट बॉडी बन जाएगी जिसे हम कहते हैं gametophyte. तो ये आपने देख लिया कि हमने स्टार्ट कहाँ से लिया था, हमने स्टार्ट लिया था gametophyte से और एंड पे भी हम कहाँ पहुँच गए, gametophyte की तरफ। यानी कि एक साइकिल है जो कि रन करता जाएगा। और इसमें Alternation किस तरह से है, Alternation इस तरह से है कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन बन रही है। और अगर हम ये देखना चाहें कि इस पूरे साइकिल में gametophyte पार्ट कहाँ से स्टार्ट होके कहाँ एंड हो रहा है, तो जब हमारे पास स्पोर्स बनते हैं, ठीक है, यहाँ स्पोर्स बन गए, यहीं से हमारे पास gametophyte generation स्टार्ट हो जाएगी और यही gametophyte जब गैमीट्स प्रोड्यूस करेगा तब तक जो जनरेशन है वो gametophyte ही कहलाएगी। यानी कि जब भी नंबर ऑफ क्रोमोसोम जो है वो एन होंगे तो हम कहेंगे कि ये gametophyte generation है। इसी तरह से अगर हमने स्पोरोफाइट को आइडेंटिफाई करना हो कि वो कब कहाँ से स्टार्ट होके कहाँ एंड हो रहे हैं, तो जब हमारे पास एक ओस्पोर बनता है, यानी कि गैमीट्स कंबाइन करते हैं फर्टिलाइजेशन के बाद, जब ओस्पोर बनता है तो यहीं से हमारे पास sporophyte generation स्टार्ट हो जाती है। और ये एंड कहाँ होती है, ये एंड वहाँ होती है जब एक स्पोर मदर सेल में स्पोर्स प्रोड्यूस होते हैं। तो ये हमने देख लिया Alternation of Generation. इसके बाद हम इसके सिग्निफिकेंस देख लेते हैं या इसकी इम्पोर्टेंस देख लेते हैं।
इसकी सिग्निफिकेंस या इंपॉर्टेंस देखने के लिए अगर हम रिवाइज करें अभी तक हमने क्या पढ़ा, जब हमने स्पोर फॉर्मेशन की बात की थी तो हमने कहा था कि स्पोर जो है वो मियोसिस के थ्रू बनते हैं, यानी कि यहाँ पे मियोटिक डिवीजन हो रही है। और हम जानते हैं कि जब भी मियोसिस होता है तब रीशफलिंग ऑफ जीन्स होती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब भी स्पोर्स बनते हैं तब डिफरेंट वैरायटी ऑफ स्पोर्स बनते हैं और उन सब के अंदर जो जीन कम्बिनेशन है वो डिफरेंट होता है। अब जेनेटिक कम्बिनेशन डिफरेंट होने से होता क्या है? इससे होता यह है कि डिफरेंट टाइप्स के स्पोर्स बन गए। टाइप्स इन द सेंस कि इनके अंदर डिफरेंट तरह की जीन्स प्रेजेंट होंगी। अब होगा ये कि जब ये स्पोर्स डिफरेंट तरह के एनवायरनमेंट में जाके लैंड करेंगे, लेट सपोज एक ड्राई एरिया है और वहाँ पे वाटर बहुत कम है, तो जब ये स्पोर्स वहाँ पे जाके लैंड करेंगे और वहाँ पे जर्मिनेट करेंगे तो न्यू प्लांट तभी जन जनरेट होगा जब एक स्पोर के अंदर बेटर genetic makeup होगा, बेटर genetic makeup, और बेटर genetic makeup से बेटर चांसेस होंगे सर्वाइवल के। इसका मतलब ये है कि वो तमाम स्पोर्स जिनके अंदर वीक जीन्स होंगी या ऐसे जीन्स का कम्बिनेशन होगा जो उस एनवायरनमेंट को विथस्टैंड नहीं कर सकेंगे, बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, तो वो स्पोर्स जर्मिनेट ही नहीं करेंगे। यानी कि यहाँ पे मियोसिस से जो स्पोर्स प्रोड्यूस हुए उनमें से सिर्फ वही स्पोर्स या सिर्फ वही प्लांट सर्वाइव करेंगे जो कि बेटर एडाप्टेड होंगे या बेस्ट सूटेबल होंगे अकॉर्डिंग टू द एनवायरनमेंट। जबकि ऐसे gametophyte जिनका कोई फ़ायदा नहीं होगा या लेस एडवांटेजिनस होंगे तो वो खुद ही एलिमिनेट हो जाएंगे। तो ये हमने देख लिया स्पोर फॉर्मेशन को। इसके बाद जब हम आते हैं गैमेटोजेनेसिस की तरफ, यानी कि जब गैमीट्स प्रोड्यूस होते हैं, गैमेटोजेनेसिस, ठीक है, जब गैमीट्स प्रोड्यूस हो रहे हैं तो उस केस में क्या होता है? स्पोर फॉर्मेशन में तो हमने कहा था ना कि मियोसिस होगा, ठीक है, गैमीट प्रोडक्शन में होता है कि यहाँ पे माइटोसिस होता है। माइटोसिस भी हम जानते हैं कि सेल डिवीजन की एक टाइप है और माइटोसिस के अंदर रीशफलिंग ऑफ जीन्स होते हैं। ये रीशफलिंग डिफरेंट है from meiosis in such a way कि दो डिफरेंट टाइप्स के गैमीट्स आपस में फ्यूज़ कर रहे होते हैं, यानी कि दो डिफरेंट genetic makeup के गैमीट्स हैं हमारे पास, और जब वो फ्यूज़ करते हैं या फर्टिलाइज करते हैं तो हमारे पास जो ओस्पोर बनता है वो एक थर्ड टाइप का जेनेटिक मेकअप होता है। और ये न्यू जेनेटिक मेकअप से होता क्या है, इससे हेल्प मिलती है प्लांट को नई वेरिएशन बनाने में। यही वजह है कि अगर हम आज के ब्रायोफाइट्स को देखें या आज के प्लांट्स या ट्रैकियोफाइट्स वगैरह को देखें और आज से दस हज़ार पहले के प्लांट्स को देखें तो उनमें हमें काफ़ी डिफरेंस नज़र आएगा, उनके जीन कम्बिनेशन डिफरेंट होंगे। तो अब हमारे पास यहाँ पे जब वेरिएंट ओस्पोर बना तो इससे हमारे पास जो स्पोरोफाइट बनेगा वो भी डिफरेंट होगा। इसको हम न्यू स्पोरोफाइट के नाम से लिख देते हैं, न्यू स्पोरोफाइट। और ये जो न्यू स्पोरोफाइट है इसके अंदर जब स्पोर्स बनेंगे मियोसिस के थ्रू, तो यहाँ हम देख सकते हैं कि अब हर सेल डिवीजन में जेनेटिक मेकअप चेंज हो रहा है। अब ये जो हम नाम ले रहे हैं जेनेटिक मेकअप, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि सीक्वेंस ऑफ जीन्स जो हैं वो हर sporophyte generation में चेंज होते जा रहे हैं, जिसकी वजह से फ़ायदा क्या हो रहा है कि एक तो हमारे पास जेनेटिक वेरिएबिलिटी आ रही है और बेस्ट कम्बिनेशन के जो जेनेटिक हैं, सॉरी बेस्ट कम्बिनेशन के जो प्लांट्स हैं हमारे पास वो सर्वाइव करते जाएंगे। तो ये हमने देख लिए एडवांटेजेस या significance of alternation of generation. इसके बेसिस पे अगर हम डिफाइन करना चाहें Alternation of Generation तो वो क्या होगा, हम इस तरह से कह सकते हैं कि alternation of generation is such a phenomena in which sporophyte generation gives rise to gametophyte generation and gametophyte generation gives rise to sporophyte generation, and they both regularly alternate with each other to produce new plant bodies. तो ये था हमारा आज का लेक्चर।